बच्चों का रेगुलर का पेपर आया कैसा आया, ताकि जिनका भी अभी पेपर तीन बजे है तो शायद टेंटेटिव आइडिया मिल जाए, उनके पास पेपर ना हो, तो इस वजह से ये क्लास रखी गई है। आप देखेंगे मैं सारा paper one by one discuss कर लूँगा और फिर आसान है मुश्किल है वो तो आपको पता होना चाहिए। मेरे हिसाब से तो पेपर सारा जो भी क्लास में कराया था up to mark, in fact theory भी सारा वही था, लेकिन कुछ बच्चे फर्स्ट क्वेश्चन कहाँ है, आगे पीछे है, मैंने जल्दबाजी में लगवा तो लिया है। पेज नंबर पाँच, पेज नंबर ग्यारह। अभी मेरे पास प्रॉपर पेपर नहीं आया था, जो भी आया था क्योंकि टाइम कम है तो मैंने सोचा डिस्कस कर लूँ। चलिए सर, सिर्फ इस पेपर में कोई सोल्यूशन नहीं होगा, कोई कमेंट नहीं होगा, सिर्फ बताया जाएगा कि किस तरीके से करना है। सबसे पहला क्वेश्चन जो था ना चार नंबर पेज पे, वो प्रॉपर दिख नहीं रहा, तो मैं इसका बी पार्ट पे आ जाता हूँ सर। बी पार्ट में फॉलोइंग डेटा मैन्युफैक्चरिंग से रिलेटेड दे रखा था, सारी चीज़ें दे रखी है, ओपनिंग रॉ मटेरियल है, क्लोजिंग रॉ मटेरियल है, डायरेक्ट लेबर है, एंड सारी चीज़ें बहुत आसान, कोई ऐसा पॉइंट नहीं है जो कि काफ़ी मुश्किल हो। तो इसके आगे क्या बोला था इन्होंने, पेज नंबर पाँच पे आ जाते हैं। पेज नंबर पाँच, रिक्वायरमेंट क्या था इसमें, तीन, ये रहा। आपको प्रिपेयर क्या करना था, सिंपल सी बात है, एक कॉस्ट शीट बनाना था। तो जो क्वेश्चन नंबर टू आया था उसके लिए सिर्फ और सिर्फ कॉस्ट शीट बनाना था और कुछ भी नहीं था। तो बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, पेपर सारा का सारा अगर देखो तो इनफैक्ट काफ़ी हद तक क्लास के अंदर भी क्वेश्चंस हुए हुए थे, वो आए हैं, तो आपको उसकी टेंशन नहीं लेनी बिल्कुल भी। दूसरा क्वेश्चन देखिए किसका आया सर, दूसरा क्वेश्चन आया कॉन्ट्रैक्ट का, और ये कॉन्ट्रैक्ट का क्वेश्चंस भी लगभग लगभग हमने कर रखा है। कहता है कि इतनी तारीख को 2022 में उसने कॉन्ट्रैक्ट स्टार्ट किया, प्राइस ये था, कैश रिसीव आपका 80% ऑफ वर्क सर्टिफाइड, कितनी बार किया है, रिमेनिंग 20% अनटिल कलेक्शन। तो ये आपका बुक का ही क्वेश्चन है, अभी तो मेरे पास टाइम नहीं है, मैं ज़्यादा वक्त नहीं लूंगा। ये बुक का ही क्वेश्चन है जो क्लास के अंदर करवाया गया है, सेम टाइप का क्वेश्चन आप चार्ट में जाके देखिएगा तो आपको मिल जाएगा इस टाइप का क्वेश्चन। आई थिंक ये वाला जो था ना ट्वेंटी परसेंट रिमेनिंग, ये था मेरे ख्याल अगर मैं बताऊं तो उत्कल कंस्ट्रक्शन के नाम थे सा, उत्कल कंस्ट्रक्शन, वहां पे बोला गया था कि twenty percent retain until completion. तो मैं अभी क्लास का भी क्वेश्चन अगर दिखाऊं आपको तो आप देख सकते हैं कि क्लास के अंदर करवाया हुआ क्वेश्चन है। अब फिनिश गुड्स नॉट सर्टिफाइड, तो ये सारी चीजें कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट बनाना था credit profit and loss account के लिए हमें, तो ये भी बेहद सिंपल क्वेश्चन आया हुआ था। इसके बाद आप देखेंगे पेज नंबर छः के छः नंबर पेज अगर हम चले तो ये हमारा तीन चार, ये छः नंबर पेज है। देखिए एक ये क्वेश्चन था प्रिपेयर कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट जो पीछे चल रहा था वो क्वेश्चन टू बी कंटिन्यू किया। इसके अंदर से कुछ कुछ बातें बताई गई थी जो सिंपल था हमारा, जो कि हमने कर रखा था। उसके बाद थर्ड का A distribution, overhead distribution, class के अंदर जो थर्ड क्वेश्चन करवाया था ना ओवरहेड डिस्ट्रीब्यूशन में, किताब का ही क्वेश्चन है, तो इसका ओवरहेड डिस्ट्रीब्यूशन का सेम क्वेश्चन है। अब सात नंबर पेज पे देखिए इसका क्या आया, आपको याद होगा ये परसेंटेज वाला करवाया था और इनफैक्ट परसेंटेज भी चेंज नहीं हुआ, दस परसेंट बीस परसेंट, बस वहां पे क्या था sir A B C D और ई था, बस वो चेंज करा इन्होंने, बाकी बिल्कुल सेम था। अब इसके बाद आपका कहता है कि greater stock turnover ratio policy क्या है, एलेबरेट करना है, describe the procedure purchase of raw material कैसे करोगे, तो ये थ्योरी का पार्ट था। सर और में क्या क्वेश्चन पूछा गया, और के अंदर पूछा गया द मटेरियल आपका दे रखा है, स्क्रैप वैल्यू और टेन ईयर का दे रखा है, वेरियस आपको दे रखा है, टू पावर कंज्यूम, सारी चीजें बोल दिया है इसने। लास्ट में रिक्वायरमेंट देखो, कोई भी इसमें ऐसा नहीं है कि बहुत मुश्किल है। ओवरहेड का क्वेश्चन है, मशीन आवर रेट का क्वेश्चन है। सातवें के बाद अगर मैं आठवें पेज पे जाऊं तो आठवें पेज पे जाता हूं, अगर मैं आठवें पेज पे देखिए आपको explain cost, compute machine hour rate, तो ये सारा सेटअप प्रोडक्टिव, तो ये भी बारह नंबर का क्वेश्चन पूछा गया था, बेहद आसान। Explain cost expense and loss with expense, ये भी आया हुआ था, ग्रुप में सेंड कर दो, मैं अभी ग्रुप में भी सेंड कर दूंगा, सभी को चैट में चला जाएगा ये पीडीएफ बना के प्रॉपर, क्योंकि जिस बच्चे ने मुझे जल्दबाजी में भेजा एग्जाम हॉल से निकल के, पूरा पेपर नहीं भेजा, तो पेपर मैं अगर आज का बोलूँ तो मेरे हिसाब से आसान था। और क्लास में एक बच्चे का मैसेज भी आया कि सर हाँ हमारा आधे घंटे पहले ही पेपर खत्म हो गया, वाकई ईजी था। लेकिन इन बिटवीन द एक ना बड़ी बहुत बड़ी दिक्कत आई, कुछ बच्चे के पास एक सर्कुलेट हो रहा था रात में पेपर, क्योंकि मैं खुद चार बजे तक मैंने डाउट लिया है, चार से पाँच बज गए थे, मैं डाउट लेता रहा, तो लेट भी आया मैं आज। तो एक रामजस कॉलेज का सर्कुलेट हो रहा था। अब मेरे समझ में भाई क्या है वो, मेरे हिसाब से टीचर की ये एथिक्स नहीं बनता, सिर्फ अपना नाम कमाने के लिए ऐसा नहीं कर सकते कि पहले कुछ टाइम पहले उनको एक गलत इन्फॉर्मेशन देना कि पेपर बहुत टफ आएगा, ऐसा होगा, ये बना रहे हैं वो बना रहे हैं, बच्चे उसके पीछे भागने लग गए। और रात में मुझे बोल रहे हैं बच्चे के सर प्लीज़ ये पेपर सॉल्व कर दो, यही आएगा। आप उसमें से मिला लो, एक भी क्वेश्चन आया हो आपका, तो एक भी क्वेश्चन नहीं आया। तो देखो र्यूमर्स जो होते हैं ना, कॉलेज के प्रोफेसर को भी मैं बोलूँगा कि सर आप बच्चों को पढ़ाते हो, एक तो मैं अगर नाइन्टी परसेंट में बात करूँ ना तो कॉलेज के जो प्रोफेसर है ना वो पढ़ाते ही नहीं है। मैं सच्चाई बोल रहा हूँ, बच्चे ट्यूशन क्यों पढ़ते हैं? अगर कॉलेज के प्रोफेसर पढ़ा पढ़ा रहे होते तो आज मेरे पास आप नहीं होते, आप कॉलेज में पढ़ रहे होते, सिंपल सी बात है। नहीं पढ़ाते, ये सच्चाई है, सिर्फ सैलरी लेते हैं वो। जिस दिन पूरे इंडिया का कोचिंग सेंटर बंद हो जाएगा उस दिन कॉलेज और स्कूल में पढ़ाई चालू हो जाएगी, मैं तो ये मानूंगा। मैं सिंपल सी बात जानता हूँ, नहीं पढ़ाते सर, बस उन्हें क्या करना होता है, ये लो असाइनमेंट, ये लो, ये लो, ऐसे हो गया, ऐसे हो गया, बस उन्हें पता ही नहीं होता कि भाई ये करना क्या है। तो एक तो मुझे समझ में नहीं आया भाई क्या कर रहे हैं, नहीं कर रहे हैं, किस बेसिस पे उनको चीज़ें कर रहे हैं।
अब देखिए एक और फोर्थ क्वेश्चन है, फोर्थ क्वेश्चन में कहता है addition calculate the total taking passenger. तो ये क्वेश्चंस भी देखो सिंपल सा था, रोड टैक्स दे दिया, सारी चीजें दे दिया, टू कंडक्टर दे दिया, सत्तर परसेंट सीट ऑक्यूपाई। ये क्वेश्चन मैंने क्लास में ही करवाया था, सत्तर परसेंट सीट ऑक्यूपाई है तो थर्टी परसेंट हर चीज का डिवाइड हो जाएगा। लास्ट क्लास के लाइव में ही ये ऐसे इस टाइप का सेम क्वेश्चन करवाया गया था। तो देखो ये आपका ये भी कितने नंबर का क्वेश्चन पूछा गया सर, सीधा सीधा खटाक से पंद्रह नंबर का क्वेश्चन पूछा गया सर्विस कॉस्ट का, पेट्रोल का। इतना आसान पेपर था ना, क्योंकि मैं अभी सॉल्व करने नहीं बैठूंगा, सॉल्यूशन तो बाद में आ ही जाएगा इसका, लेकिन हाँ आप अगर वीडियो को चेक करते हो, सारी चीजें चेक करते हो तो उसके अंदर मिल जाएगा। मैं आ, वीडियो जरूर बना दूंगा कि ये अभी। और एक बात और ध्यान रखना, जो तीन बजे पेपर है वो बच्चे ये ना सोचे कि बिल्कुल इसी पैटर्न पे पेपर आएगा, और इस पैटर्न पे भी आ सकता है। अपनी तैयारी रखिए, पेपर आएगा एक बार देख लिया, गो थ्रू कर लिया, हाँ ऐसा क्वेश्चन आ सकता है और उसी के हिसाब से चलिएगा, ठीक है ना। इसके बाद देखिए आपका प्रोसेस का, इसके और में प्रोसेस आया तो भैया जिसको प्रोसेस आता था तो प्रोसेस कर लिया, ये भी पंद्रह नंबर का चौथा क्वेश्चन है। जिसको सर्विस आता था, मैं होता ना अपनी जगह, मैं तो सर्विस कॉस्ट करके आता, आसान सा क्वेश्चन था, ठीक है ना। इसके बाद पांचवें क्वेश्चन में देखिए क्या पूछा गया, सारी चीजें ओपनिंग दे दी गई, कॉस्ट दे दी गया, दे दिया गया आपको, you are required to prepare, आपको क्या करना है सर, आपका सिंगल आउटपुट वाला कॉस्टिंग। कितनी बार लास्ट क्लास के अंदर मैंने बोला भाई सिंगल आउटपुट का कॉस्टिंग है, कर लीजिए कर लीजिए कर लीजिए, you are required to prepare. आगे की लाइन शायद मिस हो गई होगी, दस ग्यारह नंबर पे गया होगा, ग्यारह नंबर पे स्टेटमेंट प्रॉफिट एंड लॉस बनाना है, स्टेटमेंट रिकॉन्सिलेशन शो करना है। नौ नंबर का क्वेश्चन है, इसके साथ तीन नंबर में आया पैकिंग चार्ज क्या होता है, रिसर्च एंड डेवलपमेंट चार्ज क्या होता है, रॉयल्टी क्या होता है, ये बस थ्योरी में पूछ लिया गया। और में भी देख लीजिए क्या क्वेश्चन आया, मेथड एब्जॉर्प्शन कौन कौन से मेथड्स होते हैं, तो एक हमारा ट्रेडिशनल होता है, एक न्यू मेथड होता है। एक्टिविटी बेस्ड ऑप्शन, बहुत बच्चों ने बोला सर एबीसी नहीं करा, मैंने बोला थ्योरी आएगा इसमें से, आप अभी घबराओ मत, और वही थ्योरी आया कि क्या है ये अप्रोच। जर्नल एंट्री, सर ये जर्नल एंट्री आप उठा के देख लो, एक एक जर्नल एंट्री लास्ट क्लास में कराया है, परचेस ऑफ रॉ मटेरियल, मैंने बोला नॉन इंटीग्रेटेड ही आएगा, इंटीग्रेटेड और नॉन इंटीग्रेटेड सिस्टम दोनों में पूछ लिया गया, और मैंने दोनों के जर्नल एंट्री करा रखे हैं। परचेस ऑफ रॉ मटेरियल का क्या होगा सर, रॉ मटेरियल का मैंने बोला था स्टॉक कंट्रोल अकाउंट से होगा, तो क्या हो जाएगा सर इसका entry general ledger to stock control, stock stock control से जाएगा, तो आपका stock control account debit to general ledger हो जाएगा, उसमें हो जाएगा stock control account debit to purchase. तो ये जर्नल एंट्री कराया था। तो अब मजे की बात ये देखो ना कि पूरा पेपर ना आपका मान लेते हैं पेपर पिछहत्तर पिछहत्तर डेढ़ सौ का, तो, तो डेढ़ सौ के डेढ़ सौ नंबर के आपको पेपर आते थे, उसमें से आपको चॉइस करना था। ऐसा नहीं था कि सर ये वाला तो नहीं किया, ये नहीं किया। तो पेपर अगर आपने पढ़ा है ना जेन्युइनली तो पेपर बहुत इजी था। जिस बच्चे ने नहीं पढ़ा लास्ट टाइम पे स्ट्रेटेजी फॉलो किया होगा, टू डे वाला प्लान उठा के देख लो आप और मैच कर लो पेपर में से क्या क्या आएगा, उसी से सेम के सेम सारा का सारा पेपर आया हुआ है लगभग लगभग।
मैं तो ग्रुप में नहीं, ग्रुप ग्रुप कोई भी नहीं है। ग्रुप का मतलब है कि मैं सिंगल चैट में डालता हूँ, ग्रुप के अंदर कुछ नहीं होता, बस ग्रुप के अंदर परेशान होते हैं बच्चे अननेसेसरी के। मैं भी पेपर भेज दूंगा, आप देख लीजिएगा। ओवरऑल मैं कहना चाहूंगा पेपर आसान है। और रात में मेरे साथ एक और भी पॉइंट था, एक बच्चे ने एक मुझे क्वेश्चंस भेजा, मेरे पास है नहीं, जो मैंने कुछ सॉल्यूशन नंबर टू कराया था, आ, मटेरियल का क्वेश्चन कराया था। सब बच्चे यूट्यूब पे भी एक बच्चे ने बोला सर गलत है। भाई आप जब क्वेश्चंस कराए जाए, आप देखो यहाँ पे पता है क्या है, यहाँ पे बोलने की आज़ादी है, जो मर्जी बच्चा जो मर्जी बोल जाओ, चाहे वो फैक्ट हो चाहे ना हो, नहीं बोला तो डिलीट का ऑप्शन दे ही रहा है यूट्यूब, डिलीट कर दे। पहले आप वीडियो को देखो, जो एक बुक था आशीष कालरा की, सीए इंटरमीडिएट की बुक है, भाई उनके बुक में एरर है तो हम क्या करें। वहां पे लास्ट वाले छठे वाले पॉइंट में जाके देखना, जो छह यूनिट है वहां पे चार सौ रुपए का डिस्काउंट दे रखा है उन्होंने, जबकि कितना होना चाहिए, चार सौ रुपए पर डिस्काउंट था, तो ये चौबीस सौ होना चाहिए, तो उनके बुक में एरर है। लेकिन बच्चों को कहना है कि भाई हम सीए इंटरमीडिएट की चीजें को पढ़ रहे हैं तो बहुत अच्छी बड़ी चीज पढ़ रहे हैं, वो कभी गलत हो ही नहीं सकता। तो सबसे पहले गलत फहमी है, जो चीज पढ़ाया जा रहा है ना उसको अपना दिमाग यूज करके सोचो कि हाँ ये चीज एक्चुअल है तो फैक्ट है। अब बच्चे पीछे भागने लग जाते हैं। रात में एक पेपर पूरा सर्कुलेट हुआ है, जबरदस्त तरीके से सर्कुलेट हुआ है वो पेपर, सर इसी में से पेपर आएगा, रामजस का कोई पांडे उपाध्याय क्या नाम था उन सर का, उन्होंने करवाया था कि ऐसा आएगा। कोई बच्चा तो बोल रहा था कि सर पीसी तुलसियान से पेपर आएगा। भाई पीसी तुलसियान कभी du में लगाया ही नहीं गया है, पीसी तुलसियान का तो अब कॉर्पोरेट में लगाने लग गए, क्योंकि उनका पेपर जबरदस्ती उस तरीके से बनाया जा रहा है बच्चों को थोड़ा सा रोकने के लिए कि हमारी बुक बिक जाए, और कोई रीजन तो है नहीं। तो सिंपल सी बात है सर, वैसा क्वेश्चन आप भी आ सकता है आपका। देखो क्वेश्चंस जो है आपने करा है पेपर का, मैं मान के चलता हूं कि जो पैटर्न इनका था, जो डिफिकल्टी लेवल इनका था, वही आपका एसओएल का होगा। एसओएल का इससे आसान होता है, बल्कि रेगुलर का थोड़ा सा डिफिकल्टी लेवल ऊपर रखते हैं, ऐसा अजम्पशन है, मानना है, लेकिन मैं कहूंगा डिफिकल्टी लेवल यही रहेगा। पेपर के क्वेश्चंस के सिलेक्शन वही होंगे, इस बात का ध्यान रखिएगा। आप एक चीज ध्यान रखिएगा, आप अगर इस पेपर को करना चाहते हैं ना तो कॉस्ट शीट का क्वेश्चन आ रहा है उसको जल्दी से फॉर्मेट पढ़िए, जो जो इसके अंदर क्वेश्चन दे रखे हैं उस टाइप के मेमोराइज कर लीजिए। आपके पास एक से दो, दो घंटे जो भी, अभी देखिए एक बज गया, दो घंटे मेट्रो में ट्रेवल कर रहे हैं, कहीं भी फटाफट से मेमोराइज करिए। तो मैं आप लोगों का समय नहीं लूंगा ज्यादा, थोड़ा सा पेपर था, अभी मैं फटाफट से नीट एंड क्लीन और सीक्वेंस वाइज मेरे पास बच्चे पेपर भेजते हैं, मैं सारा का सारा एप्लीकेशन के चैट में जाइए और आपको मिल जाएगा। तो बस आपको यही बताना था, थैंक यू सो मच। और जो बच्चे ये मैं वीडियो यूट्यूब पे भी डाल दूंगा, यूट्यूब पे बच्चों का भी, और एक यूट्यूब पे भी एक दिक्कत ये हुई भाई, मैंने सोचा कुछ बच्चों का नहीं हुआ है तो एक ट्वेंटी नाइन का कोर्स ला दिया जाए, वो पढ़ ले। अब वो कह रहे हैं सर हमें ये नहीं मिल रहा, वो नहीं मिल रहा, मैंने वो कोर्स ही डिसकंटिन्यू कर दिया, वो ट्वेंटी नाइन का कोई भी यूट्यूब पे कोर्स नहीं रहेगा। भैया पहले अगर हम चाहते हैं कि कुछ बच्चों की चीज़ें अच्छी हो जाए, बट बच्चे उसके अंदर और ज़्यादा क्या चाहते हैं, परेशान होने लग जाते हैं कि भाई ये तो मिला नहीं।
ऐसा तो हुआ नहीं, वैसा तो हुआ नहीं, इसमें ये भी होना चाहिए, वो भी होना चाहिए। तो एक्सपेक्टेशन नेवर बी एंडिंग, मैं तो यही कहूँगा कभी एंड नहीं हो सकता। और मैंने तो देखो अपनी तरफ से जो भी बच्चे हैं ना जो यूट्यूब पे देख रहे हैं रेगुलर कॉलेज के स्पेशली बच्चे, प्लीज़ कमेंट करके आप जरूर एक बार बताना कि आपका पेपर कैसा हुआ, जरूर बताना। और जो बच्चे आ, हमारे पास भी पढ़ रहे हैं ना, वो भी यूट्यूब पे जाएं और कमेंट करें और एप्लीकेशन के रिव्यू में भी कमेंट करें, क्योंकि कुछ बच्चों का लगता है कि सर अगर एक मिनट के लिए डाउट अगर उनका सॉल्व आउट नहीं हुआ तो उनको लगता है कि अब हमारे पैसे तो डूब गए, उनतीस रुपये हमारे डूब गए, हम बर्बाद हो जाएंगे, कुछ बच्चों का ये मानना है। तो मैं यही कहना चाहूँगा कि भाई कमेंट करिए और जिन्होंने कमेंट करा है उनको जवाब दीजिए, रीटेक करिए कि भाई पेपर तो उसी के हिसाब से आया था नहीं आता, और ट्रू रिव्यू दीजिए वहां पे जाके। ऐसा नहीं कि एक गुस्से में रिव्यू दे देना कि भाई ऐसा नहीं हुआ तो चलो अब मैं ऐसा कर दूंगा। देखो मैं तो पढ़ा रहा हूँ, मेरा तो कुछ नहीं जाना है, मैं तो अच्छे तरीके से अपना मेहनत करता रहूंगा, मेरे को फर्क नहीं पड़ता उससे कि क्या कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं। हाँ, जो बच्चे रिव्यू करते हैं जेन्युइन रिव्यू, चाहे गलत करते हैं, अगर गलत मैंने पढ़ाया है तो आप गलत रिव्यू करिए, वो मेरे लिए एक प्लस पॉइंट है। लेकिन दुखद की बात सबसे ज्यादा ये है कि जब आपके सारे पेपर्स क्लास नोट्स में से आ रहे हैं, क्लास में कराए हुए क्वेश्चंस के आ रहे हैं, फिर आप कैसे बोल सकते हैं कि हमारे साथ उनतीस रुपए का फ्रॉड हो गया। एक फ्रॉड वर्ड होता है ना, जैसे कि लगता है कि करोड़ों का फ्रॉड हो गया। मेरे समझ में नहीं आता बच्चों की मानसिकता कितनी गिर गई है। अगर यहाँ तक बच्चे इस लेवल पे सोचते हैं तो फिर कैसे आगे बढ़ेंगे। आप कॉमर्स के बच्चे हो तो आपको थोड़ा सा स्टैंड लेना पड़ेगा, मार्केट के एनवायरनमेंट को समझना पड़ेगा कि किस तरीके से होता है। मेरे पास लगभग लगभग मैं चार बजे तक आप डाउट जिन बच्चों के हुए हैं ना, एटलीस्ट वो बच्चे तो जरूर बोले कि मैंने तीन पंद्रह, तीन सोलह, चार बजे तक उन बच्चों के डाउट सेशन लिए हैं और डाउट सॉल्व किए हैं मैंने रात को। ऐसा नहीं है कि और कोई अलग से टीचर नहीं रखा भाई साहब कि अलग से कोई आके सॉल्व कर रहा है, स्टूडेंट को बिठा दिया, मैंने ही सारे डाउट सॉल्व किए हैं उसके अंदर। चार क्वेश्चन करने या पांच, उनकी क्वेश्चन वन और टू में और लिखा है। नहीं, पूरा पेपर नहीं है, मैं कहूंगा आपको जतिन, पूरा पेपर नहीं है, पूरे पांच ही क्वेश्चन करने थे और सब में और और आया हुआ था। आ, वेगा कह रही है कि हमारा कॉस्ट का पेपर कैसा गया। वेगा आप बताओ, अगर आपने शुरू से पढ़ा हो तो आप बताइए कि कैसा गया पेपर, ठीक है ना। और यही चीज ना, पता है क्या होता है, देखो मैं सिंपल सी बात जानता हूं कि यही चीजें आप अगर चैट में गूगल पे रिव्यू कर दो, एप्लीकेशन पे रिव्यू कर दो, तो उससे क्या होता है कि आपके दोस्त, आपके भाई बहन, आपके जो जूनियर होंगे उनका ट्रस्ट फैक्टर बढ़ेगा। क्योंकि हम बहुत, मैं हंड्रेड परसेंट कभी ठीक नहीं हो सकता, मैं मानता हूं इस बात को, कभी कोई इंसान हंड्रेड परसेंट ठीक नहीं हो सकता, तो बस सिंपल सी बात है। लेकिन प्रॉब्लम और थोड़ी सी दुख जब तब होता है जब बच्चों का रिव्यू जो है ना अच्छा करते हुए भी खराब पेपर आता है। मैं बोल रहा हूँ, साफ बोल रहा हूँ कि कॉर्पोरेट का पेपर जो सेमेस्टर चार में दिया था बच्चों ने, जो अभी छह के अंदर है, उनका पेपर बहुत टफ आया था, बहुत बच्चों को खराब गया था। मैंने ऑन यूट्यूब आके बोला था ये सारी बातों को कि भाई पेपर टफ आया था, पेपर खराब गया था, कुछ पेपर में एरर भी था, नहीं आया मेरे वाले कराए हुए में से, क्योंकि पेपर ही आउट ऑफ बॉक्स आया था, बहुत बच्चों ने माना भी। लेकिन आज का पेपर आप देख लो जैसा है वो एटलीस्ट रिव्यू दीजिए आप।
Sir old cost sheet format आता है पेपर में। अगर देखो आपका कॉस्ट शीट फॉर्मेट में अगर जब तक ये ना बोला जाए कि as per new applicable cost standard के हिसाब से करिए, तब तक मत करिएगा, आप ओल्ड वाले से कर दीजिए, न्यू वाले से कर दीजिए, नीचे नोट दे दीजिएगा, ठीक है ना। तो ज्यादा टाइम नहीं लूंगा, न्यू वाले से करिए, ओल्ड वाले से करिए, नोट दीजिए। तो थैंक यू सो मच, ज्यादा टाइम नहीं लूंगा। और आपका पेपर बस अच्छा हो और बहुत अच्छे से लिख के आइए और थोड़ा सा टेंस फ्री होके जाइए, पेपर अच्छा जाएगा, अपने ऊपर बिलीव करिए। और this is not your end exam, end exam नहीं है, फोकस रखिए। आपने सीखा है तो पेपर में करिए, नंबर मैटर नहीं करता कि आपके कितनी आपके अंदर टैलेंट है, इस बात का ध्यान रखिएगा। नहीं तो नंबर तो बहुतों के आते हैं और बहुत कुछ भी नहीं करते हैं, मैंने ऐसे भी बच्चे देखे हैं। मैं अभी देख लूंगा, आपने उसी नंबर पे भेजा होगा तो अब मैं, अ, तीन बजे वालों का डाउट लेना चालू करूंगा, क्योंकि मैं थोड़ा सुबह लेट उठा, नौ दस बज गए मुझे, क्योंकि चार साढ़े चार पाँच बजे सोया था, चार पाँच घंटे सोया तो फिर थोड़ा लेट हो गया, मैं डाउट नहीं ले पाया। मैंने सोचा था सुबह सुबह जाके कुछ वीडियो वगैरह बनाऊंगा, लेकिन वो हो नहीं पाया। तो नो डाउट मैं अब जाके सभी के डाउट ले लूंगा। चलिए।